आज के दौन में लड़कियों का उच्छ शिक्षा प्राप्त करना बेहद आम बात है लेकिन एक वक्त पर लड़कियों के लिए पढ़ पाना भी बहुत मुश्किल था और एक चुनोती पूर्ण काम था और ऐसे में जिन्होंने शुरुआती लड़ाई लड़ी उनमें से एक थी फातिमा शेख भारत की पहली मुस्लिम महिला शिक्षक और समात सुधारक फातिमा शेख का जन्व नौ जनवरी 831 को पूरे में हुआ था फातिमा शेख एक भारतिय महिला शिक्षका थी जो सावित्री बाई फूले की सहीयोगी भी थी सावित्री बाई फूले और फाति फातिमा शेख को आर्धुनिक भारत की पहली मुस्लिम महिला शिक्षिका भी कहा जाने लगा। 9 अक्टूबर साल 1900 को समाज को एक नई दिशा देने वाली फातिमा शेख ने अपनी आखनी सांस ली और इस दुनिया को अलविदा कह दिया।